लूटस सायरवदा इंडिया में आपका स्वागत है मैं हूँ उत्पल चौधरी आज मैं बात करूँगा क्या सुबह बिना ब्रस्क किये चाय पीने से दातों की सेथ खराब होती है तो आई शुरू करते हैं आज का वीडियो कई लोगों की आदत होती है कि बेश सुबह उठते ही बेट पर चाय पीना पसंद करते हैं यहां तक कि यह लोग दातों को ब्रस भी नहीं करते हैं ऐसा लोगों को लगता है कि सुबह उठकर बेटी पीने से इनके दिन की शुरुबात अच्छी होगी मन अच्छा रहेगा और सारा दिन इनरजेटिक फील करेंगे लेकिन बेटी पीने से स्वास्त से जुड़े कई तरह की समस्याइं हो सकती हैं जिसमें पेट में जलन और सीने में जलन सामिल है यहां सवाल यह उठना लाजमी है कि क्या बेटी पेने से दातों को भी नुक्शान हो सकता है रात करीब 8-9 गंटे सोने के बाद जब हम सुवए उठते हैं तो हमारे मूँ में कई तरह के बैक्टिरिया हो जाते हैं ऐसे में अगर आप बिना बुरुस के चाए का सेवन करते हैं तो इससे मूँ में मौझूद बैक्टेरिया सुगर को ब्रेक कर देते हैं जिससे मुह में एसिट का इस्तर बढ़ जाता है इससे मसूरों और दातों को नुक्षान हो सकता है यहीं नहीं अगर हमारे अगर आप ब्रुस किये बिना बेटी निमित रूप से पीते हैं तो इससे मुह में कैविटी होने का रिस्क भी बढ़ जाता है और मसूरों से जुड़ी कई तरह की बिमारियां भी जैन में लेती है इन सबसे बचनी के लिए आवस्य कि आप बेटी प है डियोजि encoura आप सुभे सुभे उठते ही सबसे पहले चाय पीते हैं तो इससे बॉड़ी डियोड़ी हो सकती असल में चाय में काफीन होता है जब आप काफीन का सेवन ज्यादा मात्रा में कर लेते हैं तो इससे बार-बार पेसाब आने की समस्या हो सकती है इस तरह सरीर को काफी मात्रा में पानी बाहर निकल जाता है पेट में संक्रमना अगर आप सुबह उठते ही सबसे पहले चाय पीना पसंद करते हैं तो इससे आपको पेट में संक्रमना होने का रिस्क भी बढ़ जाता है यही नहीं नेमित रूप से बेटी पीने के कारण हो जाना एक गिलास पानी पीएं, पानी पीने से सरीर में मौझूद बिसाक्त पदार्त यानि टॉक्सिंस पेसाप के रास्ते बाहर निकल जाते हैं, इससे पेट भी साफ रहता है और कई तरह के इसकिन से भी जोड़ी परिशानिया भी ठीक हो जाते हैं, वहीं अगर आप सु इससे कई अन्य तरह की परिशानिया भी खड़ी हो सकते हैं, दातों को स्वस्ते कैसे रखें, दातों को स्वस्ते रखने के लिए बहुत जुरूरी है कि रोजाना दो बार ब्रुस करें, सुबह और साम, यानि सोने से पहले और सुबह उठने के बाद, अपने दातों को फल है, तो डाइट में सुगर की मातरा कम करें, जीब की सफाई करना ना भूले, निमित रूप से ब्रुस के बाद जीब की सफाई करें, इसमें मुह बैक्टेरिया नहीं रह पाएंगे, और मुह से बद्बुकी समस्या भी कम होनी लगी, तो यह था हमारा आज का वीडियो, आ और वीडियो, लाइक करना मत भूले, धन्यवाल।